हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome to my another video. और आज मैं आपको लेकर आ गई हूँ एक बहुत ही मस्ती भरी जगह पे, जहाँ पे आप अलग-अलग तरह की कई एक्टिविटीज कर सकते हैं, मस्ती कर सकते हैं, पूरा दिन बिता सकते हैं। हाँ, मैं बात कर रही हूँ ईस्ट दिल्ली के ईओडी पार्क की। अगर आप दिल्ली में रहते हो तो ईओडी पार्क के बारे में आपने ना सुना, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो बात करें अगर यहाँ एक्टिविटी की, तो यहाँ पे bowling, zip line, board games, tree top course, melt down, body zorbing, basketball, archeries, laser tag, zip cycle, trampoline park, rain dance, bull ride और किड सेक्शंस भी है। ओ my God, मैं तो बताते बताते ही थक गई। इतनी एक्टिविटीज सोचो आप करोगे कैसे। और गाइस बात करें यहाँ पे प्राइस की, तो 300 से शुरू हो जाता है यहाँ का कॉम्बो। लेकिन आपको मैं सजेस्ट करूंगी कि 500 वाला अगर आप पूरा दिन दे रहे हो तो 500 वाला आपके लिए इनफ है, क्योंकि टाइम कम होता है और इतनी सारी एक्टिविटीज आप कर नहीं पाओगे, क्योंकि 12 से 8 की टाइमिंग होती है इनकी। तो किड सेक्शन भी बहुत अच्छा है गाइज यहाँ का, अगर आप बच्चों को लेकर आना चाहो तो आराम से ला सकते हो, उनके लिए बहुत अच्छी जगह है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो है, ये वाला जो एक्टिविटी है, ये ट्री टॉप कोर्स में आता है और ये बहुत ही ऊंचा था। मैं बहुत डर रही थी यहाँ पे, लेकिन मजा बहुत आ रहा था गाइस। डर डर के भी मैं बहुत सारी एक्टिविटीज कर रही थी। और ये भी उन्हीं में से एक है। ट्री टॉप कोर्स जो है वो बहुत ही बड़ा था, मतलब आप सबसे ज्यादा टाइम मुझे इसी को लगा था करने में। तो इसमें कई तरह के सेक्शंस बने हुए थे और अलग-अलग चैलेंजेस थे आपको, जो उसको आपको पार करना था। ट्री टॉप कोर्सेज में गाइज मेरे को बहुत डर लग रहा था, क्योंकि ये बहुत ऊंचा था और बहुत हिल रहा था। ये मैंने फास्ट फॉरवर्ड किया हुआ है, इसीलिए थोड़ा जल्दी जल्दी कर रही हूँ मैं, वरना मैं बहुत धीरे कर रही थी। और ये वाला जो था ये लेट के करना था, पर मैं इसको मेंढक की तरह फिसल फिसल के कर रही थी। इस वाले में मुझे बहुत मजा आया था, क्योंकि ये वुडन था और स्ट्रॉन्ग था, ज्यादा हिल नहीं रहा था, तो मैं डर नहीं रही थी। गाइस ट्री टॉप कोर्सेज में से एक पार्ट ये भी था, एक सेक्शन जो ये था, ये नेट लगा हुआ था और ये काफी ऊंचा था, थोड़ा हिल रहा था ये, तो मैं डर रही थी क्योंकि पैर स्टेबल नहीं हो पा रहे थे यहाँ पे और लेग्स मेरे कांप रहे थे, तो मैं बहुत ही ज्यादा डर रही थी। लेकिन मैंने जैसे तैसे होल्ड करके नीचे वाली रोप को मैंने होल्ड करके आगे बढ़ी और मैं डर डर के मैंने इसे पार किया। वरुण बिल्कुल नहीं डरा, उसने बहुत ईजिली पार कर लिया। इसके बाद गाइज हम लोग गए आर्चरी। यहाँ पे हमने अपना एम को देखा कि हमारा एम कितना अच्छा है। यहाँ पे बहुत ही मजा आया, मैंने भी एक दो निशाने लगाए। इसके बाद हम पहुंच गए बॉलिंग सेक्शन में और गाइज मैंने फर्स्ट टाइम बॉलिंग करी थी और मैंने बहुत अच्छे निशाने लगाए, बहुत ही मजा आया। इसके बाद सबसे ज्यादा हमारा फन और मजेदार वाली एक्टिविटी जो थी वो ट्रैम्पोलिन पार्क। और ट्रैम्पोलिन पार्क का मैं आपको बता दूं, इनका अलग-अलग टाइमिंग होता है, उस टाइमिंग में ही सब सारे लोग इकट्ठे जाते हैं। तो हम इवनिंग वाले टाइम में गए थे और ये बहुत ही मज़ेदार था। यहाँ पे आप एक दूसरे को ये बैग से मार सकते हो, गिरा सकते हो और गिरने पे चोट नहीं लगेगी आपको, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होता है। और बहुत सारी एक्टिविटीज़ थी इसके अंदर। बच्चों का सेक्शन अलग था। यहाँ पे सबसे बेस्ट पार्ट जो था वो था जंपिंग का। जंपिंग आप जितना चाहे कर सकते हो और मुझे तो लगा था कि मैं कर पाऊंगी या नहीं कर पाऊंगी, क्योंकि वेट का इशू हो जाता है हर जगह थोड़ा सा। मैं क्या बताऊँ, मुझे शर्म भी आ रही है बताते हुए, लेकिन मैं सच बताना चाहती हूँ, झूठ नहीं बताना चाहती। तो इसीलिए बहुत ही मज़ा आया था गाइज़, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया था ट्रैम्पोलिन पार्क में। और ये आधे घंटे का होता है और मैं आपको बता सकती हूँ, अगर आप ये सोचेंगे कि एक घंटा हो तो आप एक घंटा कर ही नहीं पाओगे, क्योंकि इसमें इतनी एनर्जी जाती है, इतनी एनर्जी वेस्ट होगी आपकी, क्योंकि जितनी भी एक्टिविटीज़ है इसके अंदर वो सारी एनर्जी वाली है, फुल एनर्जी आपको देनी पड़ेगी तब जाके आप इसको कर पाओगे। तो आधा घंटा इनफ होता है। इसके बाद हम पहुंचे बास्केटबॉल सेक्शन में। बास्केटबॉल जो सेक्शन था गाइज ओके ओके था, मजा नहीं आया मुझे इतना। और इसके बाद हम पहुंचे जिप साइकिलिंग पे। जिप साइकिलिंग मैं नहीं कर पाई, मेरे फ्रेंड्स ने किया, क्योंकि वही फिर से मैं बता दूं आपको वेट का इशू था, एक लिमिटेड वेट होता है इसके लिए। इसके बाद गाइज हमने की जिप लाइन। जिप लाइन बहुत ही मज़ेदार था गाइज, उन्होंने हमें इंस्ट्रक्शंस दिए कैसे पकड़ना है और क्या करना है। और उसके बाद ये तो मैंने ईजिली कर लिया, मैं डर रही थी, लेकिन हमने बहुत ही मज़ेदार ये था, हमने बारी बारी से किया। ये एक जना नीचे खड़ा था ताकि हम फोटो <laughs> और वीडियो निकाल सके, लेकिन मज़ा बहुत आया गाइज, सच में इसमें बहुत मज़ा आया था। और इसके बाद हमने की मेल्ट डाउन। मेल्ट डाउन के बाद हम गए किड्स सेक्शन में। किड्स सेक्शंस भी बहुत अच्छे थे गाइज, उसमें अलग-अलग एक्टिविटीज़ थी, ट्रैम्पोलिन पार्क में भी था किड्स सेक्शन। तो अगर आप पूरा दिन अपना बिताना चाहते हैं और मस्ती भरी चीज़ें करना चाहते हैं, एक्टिविटीज़ करना चाहते हैं, तो ये जगह आपके लिए बेस्ट है। आप अपने बच्चों को भी ला सकते हैं और फुल डे आप इंजॉय कर सकते हैं। 12 पीएम से 8 पीएम तक आप फुल मस्ती कर सकते हैं। अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Bye bye, take care.